यूपी के सिधात नगर में राप्ती और बुढ़ी राप्ती नदी ने भयंकर तबाही मचाई हुई है हमारी मौजूदगी फिलहाल सिधात नगर के खैरी गाउं में है आप तस्वीर देख पाएंगे कि पानी का जो लेवल है मेरे घुटने के करीब है और साफ तोर से इससे भी ज़्यादा पानी अगर हम आगे जाएंगे गाउं में तो वहाँ पर देखने को मिले आएगा मिलने के दिखेगा और इसके साथ-साथ अगर दाहिने और अगर आपको दिखाएं तो सामने आपको घर दिखेगा इसके साथ साथ कई पेंड दिखेंगे जो तने से भी ज़्यादा उचाही तक दूब हुए आपको नज़र आएंगे समंदर का आकार ले चुका ये इलाका हिंदुस्तान और नेपाल की सरहद है ये जो गाउं है यूपी के सिधार्थ नगर के आखरी छोर पर है जहां इन दिनों जमीन तलाशना जोकिम भरा हो चुका है सड़क से लेकर पकडंडियां तक पानी में समाई हुई हैं लेहाजा गाउं तक पहुँचना बेहद मुश्किल था लेकिन घुटने तक पानी में चलते हुए आखर मंजिल आ ही गई गाउं वालों से हालात पूछे तो बेबसी जुबान पर आ गए क्या क्या दिक्कते हुई घर में किस तरह की परिशानी हुई जब पानी है घर में हला कुल पानी कुल परिशानी है सब के लिए परिशानी है गांभर के लिए परिशानी है खान पीन के लिए कुल चीज के परिशानी है इसानल कुल परिसानी कि पीना के बाहर भीतर कुल अपार है नेपाल से लगते सरहदी इलाके के जल मगन होने के पीछे नेपाल में दो हफ़ते से लगातार जारी बारिश है जिसकी वजह से नेपाल से बैकर आने वाली राप्ती नदी रौद्र रूप लिये हुए नदी का पानी अपनी सीमाओं को पार करके कई गाउं तक पहुँच गया है चपेट में है और लोगों को आशियाना अपना छटों के ऊपर बनाना पढ़ रहा है तो इस तरह की तस्वीरे लगातार परिशान कर रही है जील जैसी इस्थितियां इन गाउं में बनी हुई है रहत सामगरी कुछ इलाकों में पहुँच रही है कुछ इलाकों में नहीं लोगों ने घर की छटों को ठिकाना बनाया हुआ है पानी का लेवल जो है वो आपको पेड़ के तने के करीब पहुंसता हुआ नजर आएगा इसके साथ साथ अगर तस्वीरें आपको घर की दिखाएं तो लोगों का जो ठिकाना है फिलहाल वो छटों के ऊपर बना हुआ है सारा सामान वो लोग बार के पानी से बचाने के लि वो पहुचेगी यह अब भी सबसे बड़ा सवाल बना हुआ है फिलहाल बाढ़ प्रभावित इलाकों में राहत सामगरी पहुचने लगी है साथ ही बाढ़ का पानी भी कम होने पर महमारी के खत्रे से निपटने के लिए दवाईयां भेजी जा रही है यहां से आप तस्मीरे देखें किस तरह से बूढ़ी राप्ती नदी का जलस्तर खत्रे के निशान के उपर है और इसने आसपास के इलाकों में लोगों को काफी जादा नुकसान पहुचाया है तकरीबन 50 से भी जादा जो गाउं है वो इस इलाके के आसपास जो बने हैं वहाँ पर इस नदी का पानी जब पहुचा है तो उनके घरों में पहुचा है और जिसके बाद अभी भी पानी जो है वो उनके घरों में भरा हुआ है और काफी जादा नुकसान जिसके चलते उन सिधार्त नगर ही नहीं नेपाल में बरस रहे बादल यूपी के कई और जिलों के लिए भी आफ़त लेकर आएं इन्हीं में गोरखपुर भी शामिल है गोरखपुर में राप्ती और रोहिन नदी ने भैंकर तबाही मचाई है अब तक 49 गाओं को अपने लपेटे में ले लिया है जिसके बाद जन जीवन काफी जादा अस्तविस्त हो गया है हमारी मौझूदगी को देखकर आपको ऐसा लगेगा कि मैं किसी टापु पर मौझूद हूँ लेकिन आपको बता दें कि ये गोरखपुर का उत्तरी कोलिया गाओं है और इसके आसपास की अगर आपको तस्वीरे दिखाना चाहें तो किस तरह से इसके हर और या फिर कहें चारो और पानी ही पानी आपको नजर आएगा काफी जादा नुकसान इस इलाके में हुआ है लोगों को अपना आशियाना अपना ठिकाना छोड़कर उपर सणक के किनारे शरन लेनी पड़ी है और कई सारे जो मकान है वो भी आपको डूबे हुए नजर आएंगे गोरकपुर और बस्ती की तरह सैलाब के खौफ में सिम्र्टी काशी भी है जिसकी वज़ए है वारानसी में गंगा का लगातार बढ़ता जलसतर वारानसी में गंगा का जलसतर 20 मिलीमीटर की रफ़तार से बढ़ रहा है और खत्रे के निशान तक आ गया है कई घाट पानी में समा चुके हैं एतियातन गंगा में छोटी नाओ के संचालन पर पूरी तरह से पाबंदी लगा दी गई है ये वारांसी के घाटों की हम तस्वीर आपको दिखा रहे हैं कि अब लगबग जो घाटों का संपर्क है वो तूट चुका है इसके अलावा प्रसासन की तरब से दिशा निर्देश दिया जा रहा है कि छोटी नाओ को अब नहीं चलाए जा सकेगा बड़ी नाओ में भी सक्ती कर दी गई है निर्धारित लोगों के साथ ही सफर करने का आदेश दिया गया है साथी लाइफ जेकेट पहना पूरी तरह से अनिवार है और गंगा नदी की बात कर लें तो तक्रीबन चार से पांच सेंटिमीटर प्रती घंटे की रफ्तार से ब्रजी हो रही है सिधार्त नगर से श्रावस्ती और बस्ती से बनारस तक यूपी में सत्रह जिले बाड की चपेट में है नेपाल से बहकर आने वाली सभी नदियां खत्रे के निशान को पार कर गई हैं जिसने मुसीबत बढ़ा दी है कई गाउं में तो एक हफते बाद भी पानी कम नहीं हुआ वैसे यूपी ही नहीं बिहार के हालाद भी बेहतर नहीं है नेपाल से लगने वाले बिहार के करीब करीब सभी जिलों में बाड़ विकराल रूप ले चुकी है ये तस्वीर बिहार के अररिया जिले की है कई दफा आगाह किया गया लेकिन कोई आक्षन नहीं हुआ आखिर कारपुल ने जल समाधी ले ही ली देश में बाढ़ ने सबसे ज़ादा तबाही असम में मचाई है असम में बाढ़ से 109 लोगों की जान चली गई है 18 जिलों के 1000 से जादा गाउं पानी में डूबे हुए है आठ लाख से जादा आबादी प्रभावित है पिछले कई दिनों से ब्रह्म पुत्र नदी अपने विक्राल रूप में है उत्तर से लेकर दक्षन और पूरब से लेकर पश्चम तक देश का करीब करीब हर कोना इन दि के हालात को लेकर सरकार एक्टिव है प्रभावित इलाकों में लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन भी चलाया जा रहा है एबी पी गंगा खबर आपकी जवाब की